हेलो फ्रेंड्स, मैं रेनू अपने चैनल Easy Knitter पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए इस तरह का two color का knitting pattern लेकर आई हूँ, जिसको कि हम graph की हेल्प से बनाएँगे। ये देखें, इस graph की हेल्प से इसको हम बनाएँगे। ये एक बार मैंने ये डार्क कलर में लाइट से बना लिया है। अब मैं आपको ये pattern लाइट कलर में डार्क से बना करके दिखाऊँगी। इस pattern को बनाने के लिए हमें एट के मल्टीपल फंदे प्लस two फंदे चाहिए। इस सिलाई में हमने एट के मल्टीपल फोर कर कर थर्टी two और प्लस two थर्टी फोर फंदे डाल लिए हैं। थर्टी फोर फंदे डालकर अब ये देखें, दो सिंपल सिलाइयाँ हमने बना ली हैं लाइट कलर से। ये अब हम लाइट में डार्क कलर से design डालेंगे। तो पहले हमने ये लाइट कलर से अपनी दो सिंपल सिलाइयाँ एक सीधी उल्टी बना ली है। अब सीधी सिलाई से हम design डालना शुरू करते हैं। ये हमारी पहली सिलाई है। पहली सिलाई को हम रीड करेंगे। ये सीधी तरफ की सिलाई है तो इसे हम सीधे हाथ की तरफ से ही रीड करेंगे। दो फंदे अपने डार्क कलर से बनाएँगे हम, दो फंदे लाइट कलर से, दो डार्क से, दो लाइट से। इसी तरह से ये पूरी सिलाई हमने बना लेनी है। ये देखें, दो फंदे डार्क कलर से, दो फंदे लाइट कलर से, फिर दो फंदे डार्क कलर से, दो फंदे ये लाइट कलर से। ये इसी तरह से हमने पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेना है। ये देखें, एक सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम दूसरी सिलाई को रीड करते हैं। दूसरी सिलाई हमारी उल्टी सिलाई है तो उसे हम उल्टे हाथ की तरफ से देखेंगे। ये देखें, वही pattern हमने एक बार फिर से रिपीट करना है। डार्क फंदों पर डार्क कलर से बनाने हैं उल्टे फंदे और लाइट फंदों पर लाइट कलर से बनाने हैं। ये देखें, इसी को हमने एक बार फिर से रिपीट कर लेना है। सेम कलर से हमने उल्टे फंदे बनाते जाना है। सेम कलर से उल्टे फंदे बनाते जाना है। अब ये देख लें, दूसरी सिलाई भी हमने कंप्लीट कर ली उल्टी तरफ से। अब हम तीसरी सिलाई पर हैं। तीसरी सिलाई को हम सीधे हाथ की तरफ से रीड करते हैं। एक, दो, तीन फंदे लाइट कलर से बनेंगे, फिर एक डार्क, फिर दो लाइट। देखें, पहले हम तीन फंदे लाइट कलर से बनाते हैं।
फिर एक डार्क कलर से, फिर दो लाइट कलर से, फिर एक डार्क कलर से। ये देखें इस तरह से। अब बीच में चार फंदे ये लाइट कलर से बनेंगे। ये ऊन को हमने दबाते हुए बुनना है ताकि हमारे pattern में खिंचाव पूरा बराबर से आए। ये देखें चार लाइट से बन गए। अब हमने एक डार्क से, दो लाइट से, एक डार्क से, ये इसी pattern को हमने आगे आगे रिपीट करना है। ये देखें फिर चार लाइट से बनाएंगे, एक डार्क से, दो लाइट से, एक डार्क से। ये देखें इस तरह से इसी को आगे आगे हमने रिपीट करना है। ये graph से हेल्प लेकर या बताए के अनुसार आप बनाएं। ये देखें थर्ड रो हमारी कंप्लीट हो गई है। शुरू में भी तीन लाइट कलर के फंदे थे हमारे पास और एंड में भी ये लाइट कलर के तीन ही फंदे आए हैं। अगर इसे हम ऐसे देखें तो एक बार हमने ये जो हमारे डार्क कलर के फंदे थे उनको लाइट कर दिया और दूसरी बार के जो डार्क कलर के फंदे थे उसके साइड साइड में एक एक डार्क बनाया है और उन फंदों को हमने लाइट कर दिया है। अब ये देखें फोर्थ रो हम अपनी बनाएंगे। अब यहाँ से हम फोर्थ रो को देखते हैं। ये उल्टी साइड की रो है तो हम उल्टे हाथ की तरफ से रीड करेंगे। वन two थ्री फोर, दो फंदे पहले हम लाइट कलर से ये बनाएंगे। ये देखें एक और दो, फिर एक फंदा हम डार्क कलर से बनाएंगे। ये देखें एक और ये दो लाइट कलर के, फिर एक डार्क कलर का। उसके बाद देखते हैं एक दो तीन चार हमारे लाइट कलर के, एक दो तीन चार लाइट कलर के, फिर एक डार्क, दो लाइट, एक डार्क, फिर चार लाइट, ये देखें, एक डार्क, दो लाइट, एक डार्क। इसी pattern को हमने दोहराना है। चार लाइट, एक डार्क, दो लाइट, एक डार्क, चार लाइट, एक डार्क, दो लाइट। ये देखें फोर्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई। ये देखें, अब आती है हमारी फिफ्थ रो। फिफ्थ रो अब हम इस तरफ़ से रीड करते हैं। देखें, एक, दो, तीन, चार। फिफ्थ रो पर फिर हमने यही pattern को रिपीट करना है। दो डार्क कलर से, दो लाइट कलर से, दो डार्क कलर से, दो लाइट कलर से। फिफ्थ और सिक्स्थ रो पर हमने इसी को रिपीट करना है। फिफ्थ रो हम बनाते हैं अब। दो डार्क, दो लाइट, फिर दो डार्क, दो लाइट। पूरी रो हमने इसी तरह से रिपीट करनी है, दो डार्क, दो लाइट, फिर दो डार्क। ये इसी तरह से पूरी रो हम ये फिफ्थ रो बना लेंगे। ये देखें फिफ्थ रो हमारी राइट साइड से कंप्लीट हो गई है। अब हमारी सिक्स्थ रो है। सिक्स्थ रो भी देखें एज it is बनेगी, डार्क पर डार्क फंदे, लाइट पर लाइट फंदे। उसी सेम कलर से हम फंदों को उल्टा बनाते जाएँगे। सिक्स्थ रो पर ये डार्क पर डार्क फंदों को उल्टे बनाएँगे, लाइट पर लाइट फंदों को उल्टे बनाएँगे। ये इसी तरह से हमने पूरी रो को कंप्लीट करना है, डार्क पर डार्क फंदे उल्टे और लाइट पर लाइट फंदे। ये देखें हमारी छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब हमारी सातवीं सिलाई है, सेवन्थ रो है राइट साइड से। अब ये देखें दो फंदे लाइट बनेंगे, फिर एक डार्क बनेगा, फिर चार लाइट बनेंगे। ये देखें अब दो फंदे लाइट कलर से, फिर एक डार्क कलर से, फिर ये चार लाइट कलर से, एक, दो, तीन और ये चार, फिर एक डार्क कलर से, फिर दो लाइट कलर से, फिर एक डार्क कलर से, फिर चार लाइट कलर से, एक, दो, तीन चार, फिर एक डार्क कलर से, दो लाइट कलर से, एक डार्क कलर से, फिर चार लाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, फिर एक डार्क कलर से, दो लाइट कलर से, एक डार्क कलर से, चार फिर लाइट कलर से, एक, दो, तीन, चार, फिर एक डार्क कलर से और दो लाइट कलर से। ये हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। ये बहुत ही आसान pattern है, हल्का सा आप ध्यान देंगे तो आपको बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। अब हमारी एट्थ रो आती है। एट्थ एट्थ रो हमारी रॉन्ग साइड की रो है। अब इसको हम ये देखें, इधर से रीड करते हैं, one two three four five six seven eight. Eighth row पर वन टू थ्री फंदे पहले लाइट कलर से बनेंगे, फिर एक डार्क, दो लाइट, एक डार्क। ये देखें, अब इसको हम बनाते हैं। तीन फंदे पहले लाइट कलर से, एक, दो और ये तीन, फिर एक डार्क कलर से, फिर दो लाइट कलर से, फिर एक डार्क कलर से, फिर चार लाइट कलर से, फिर एक डार्क से, दो लाइट से, एक डार्क से, फिर चार लाइट से, फिर एक डार्क से, दो लाइट से, एक डार्क से, फिर चार लाइट से, एक डार्क से, दो लाइट से, एक डार्क से, लास्ट के तीन फंदे हमारे लाइट से। ये देखें, एट्थ रो भी हमारी कंप्लीट हो गई। ये देखें, अब हमारी नाइन्थ रो है। नाइन्थ रो फिर उसी तरह से बनेगी। शुरू के दो फंदे डार्क कलर से, एक, दो, फिर दो फंदे हमारे लाइट कलर के, फिर दो फंदे डार्क कलर के। अब ये देखें पूरी लाइन हमने नाइन्थ रो इसी तरह से रिपीट करनी है। दो डार्क से, दो लाइट से, फिर दो डार्क से, फिर दो लाइट से, इसी तरह से इसको पूरी रो को हमने रिपीट कर लेना है। अब ये देखें नाइन्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई। दो डार्क, दो लाइट, दो डार्क इस तरह से, और इसी को हमने अब टेंथ रो पर भी रिपीट करना है। यही आप graph में भी देख सकते हैं और यही अब मैं इसमें भी आपको बता रही हूँ। डार्क पर डार्क फंदे उल्टे बन जाएँगे और लाइट पर लाइट फंदे उल्टे बन जाएँगे। ये डार्क पर डार्क फंदे और लाइट पर लाइट फंदे। और जब भी आप ये graph के pattern बनाएँ तो ऊन को क्रॉस कराना याद रखें, नहीं तो ये फंदे अलग-अलग बिखरे हुए आएँगे और हमारे pattern में सफाई नहीं आएगी। जब भी graph का कोई भी pattern बनाए तो ये सफाई का थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, ऊन को दबाते हुए हमने चलना होगा। ये देखें टेंथ रो भी हमारी कंप्लीट हो गई और दस सिलाइयों में ही हमारा ये pattern भी कंप्लीट हो गया। अब मैं दो सिंपल सिलाइयाँ ये लाइट कलर से बना लेती हूँ ताकि आपको ये pattern ठीक से दिखाई दे। ये देखें दो सिंपल सिलाइयाँ बना रहे हैं हम, एक सीधी हमने बना ली है और अब एक सिलाई हम उल्टी बना रहे हैं। ये उल्टी सिलाई कंप्लीट होते ही हमारा pattern कंप्लीट हो जाएगा। pattern तो हमारा दस सिलाइयों में ही कंप्लीट हो गया, पर ये ठीक से नजर आए इसके लिए मैं ये दो सिंपल सिलाइयाँ और बना रही हूँ। ये देखें अब ये pattern आपको ठीक से नज़र आ रहा होगा। दो सिंपल सिलाइयाँ बनाने के बाद ये दस सिलाइयों का pattern था, ये इसका graph है, इसकी हेल्प से भी आप इसको बना सकते हैं और जिस हिसाब से मैंने आपको बोल करके बताया उसको भी फॉलो कर कर आप इसको बना सकते हैं। फ्रेंड्स, ये pattern मैंने एक बार डार्क कलर में लाइट से डाला है और फिर मैंने ये लाइट कलर में डार्क से डाला है। इस तरह से आप कंटिन्यू भी अपने प्रोजेक्ट में इसको यूज़ कर सकते हैं, एक बार डार्क में लाइट से और एक बार लाइट में डार्क से, या एक ही तरह से इसको डार्क में लाइट से या लाइट में डार्क से, ऐसे भी एक ही तरह से आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। फ्रेंड्स, pattern बनाने में बहुत ही आसान है, इवन कि बिगनर्स भी इसको देख करके इसको आसानी से बना लेंगे। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.